आज हम बात करेंगे भिनका जोड यानि की ट्रेक्शन का एडिशन हम भिनका जोड कैसे करते हैं आज हम इस विशे पर चर्चा करेंगे जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो लोग मेरे चैनल को सस्काइब करें वीडियो को अंतर देखें वीडियो को सेर करें लाइक करें देखेगा अगर हमें बिन दे रखा है दो बटा चार तीन बटा पांक तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारे इसमें अंस कौन से हैं और हर कौन से हैं तो हमारे जो उपर वाली संक्या होती है और नीचे वाली संक्या हर होती है अंस उपर वाले संक्या कहला जाती है और नीचे वाले संक्या हर कहला जाती है जैसे कि दो बटा चार दो जो है अंस है और चार जो हर है तीन बटा पांक इसमें तीन अंस है और पांक जो है हर है तो उपर की संक्या अंस होती है और नीचे की संक्या हर होती है तो हम सबसे पहले सवाल करने से पहले ये देखते हैं कि हमारे हर समाम तो नहीं है और हमारे हर यहाँ पर चार हैं और यहाँ पर भी हमारे चार होते तो हम सवाल को और तरीके से करते हैं लेकिन यहाँ पर हमारे अंस हर चार हैं और यहाँ पर हर 5 हैं तो हम इसको सवाल को अलग तरीके दिकरेंगे देखेएगा इसमें हम सबसे पहले करते हैं Cross Multiply जैसे कि 5 की गुणा करेंगे हम 2 से और 4 की गुणा करेंगे हम 3 से यह सवाल मैंने कर भी रखा है मैं फिर से आपको समझा रहा हूँ फिर भी देखना 5 की हम गुणा करेंगे 2 से 5 दूनी 10 यहां लिख देंगे यह प्लस का निसान यहां आ जाएगा 4 की गुणा करेंगे 3 से 4 तियां 12 4 की गुणा हम दे 3 से करेंगे तो 12 यहां आ गया बटे का निसान आ गया फिर 4 की गुणा करेंगे 5 से 4 पंजी 20 हो गया 5 की 2 से करेंगे 10 आए 4 की 3 से करें 12 आए 4 की 5 से करें 20 आए अब हम इसको जोड लेंगे 10 और 12 हमारे 22 होते हैं 20 हम ऐसे लिख देंगे उसके बाद हम देखेंगे सवाल किस से कर रहा है सबसे पहले सबसे छोड़ी संके हम 2 से इसको काड़ते हैं 2 की टेविल में 10 आते हैं 11 बार में 22 दो बार में आते हैं 11 दुनी 22 और 10 दुनी 20 यानि कि 2 धाई 10 और 2 से जब काटेंगे 20 को 11 बार में कर जाएगा तो हमने इसको काट दिया 2 दुनी 10 यहां 10 आ गए और 2 से काटेंगे तो 11 दुनी 22 तो 11 यहां आ गए तो हम यहां लिख दिनगे 11 बटे 10 यह हमारा आंसर हो गया 11 बटे 10 देखेगा अगला कोस्चन देरका है हमें 5 बटे 3 प्लस 4 बटे 2 तो इसमें हमारे उपर की संक्या अंस है और नीचे की संक्या हर है तो हम देखेंगे हर हमारे समान तो नहीं है तो इसमें भी हमारे हर अलग-अलग है इसमें 3 है इसमें 2 है तो हम क्या करेंगे इसमें क्रॉस मल्टिप्राई करेंगे जैसे उस सवाल में क्या है 2 की टेबिल हम 5 से पढ़ेंगे और 3 की टेबिल 4 से पढ़ेंगे 2 पंजे 10 2 पंजे 10 हो गया किलस कहने सान आ गया 3 चौक 12 हो गया 2 कहने सान आ गया 3 दुनी 6 हो गया अब हम इसको जोड लेंगे 10 और 12 होते हैं हमारे 22 22 हो गया 3 दुनी 6 6 हमारे यहां पर ऐसी आ जाएंगे तो हम इसको काट देंगे देखेंगे किस से कटेंगे सबसे पहले सबसे छोटी संकी हम 2 से के देखते हैं तो 2 से हमारे यह कट जाएगा 2, 3, 6 और 2 से हम काटेंगे 11 बार हमारे टेबल जाएगा 11 दुनी 22 तो हम यहां लिखेंगे 11 बटे 3 यह हमारा आंसर हो जागे 11 बटे 3 सबसे पहले हमने क्या किया 2 की टेबल पड़ी 5 बार 2, 5, 10 आ गए 3 की टेबल पड़ी 4 बार 3, 4, 12 हो गए P पलस के निसान बीच में लगा दिया 3 दुनी 6 नीचे आ गए बराबर के निसान लगाया 12 और 10 हमारे जोगे 22 6 हमारे ऐसी आ गए तो हम इसको काटेंगे 2 से सबसे छोड़ी संके 2 होती है इससे हम काटते हैं तो 2, 3, 6 और 2 की जब हम करेंगे 22 के लिए तो 11 दुनी 22 तो हमारे 11 बाटा 3 यह आंसर आ गया देखेगा अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है 6 बटे 4 और 3 बटे 4 तो इसमें हम देखेंगे हर हमारे समान है जब हम हर हमारे समान होते हैं तो हम सवाल को अलग तरीके से करते हैं देखेएगा इसमें हम क्रोस मल्टिप्लाई करेंगे 4 चंग 4 चंग 24 पिलस का निसान ऐसी आ जाएगा चारतियां 12 बट्टी कनसान आ गया अब इसमें हमारे हें इसमें और इसकी दुना नहीं करेंगे इन सवालों में इसमें इसकी दुना करके यह च्छे लिख दिया था जैसे 3 में 6 ऑ गया था चार 500 पैसे 20 हो गया था इसमें हम डाइट लिखेंगे इसमें हमारे जो हरें समान है तो हम इसको फिर जोड़ लेंगे 24 और 12 हमारे कितने होते हैं 36 24 और 12 हमारे हो गए 36 4 हमारे ऐसी आ गए तो हम इसको देखेंगे 4 की टेवल दे 36 कड़ रहा है डारेक्ट तो काट देंगे 4 एकम 4, 4 निम 36 37 तो हमारा आंसर आ गया है 9 बटी एक यह हमारे सारे सवाल सौल हो गए गाइस और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को सेर करो फॉलो करो मेरे चैनल को